राधे राधे, हरे कृष्णा। कैसे हो आप सभी लोग? आशा करती हूँ आप सभी परम मंगल में हो गए, स्वस्थ हो गए, अच्छे हो गए। सर्वप्रथम आप सभी को अक्षय तृतीया की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। अक्षय तृतीया जो होता है वो साल का सबसे बड़ा मुहूर्त बोला जाता है। साढ़े तीन मुहूर्त होते हैं साल की, जिसको अनसूचे मुहूर्त बोलते हैं। उसमें से भी अक्षय तृतीया एक सबसे बड़ा मुहूर्त है, क्योंकि इस दिन श्रीधाम वृंदावन में बांके बिहारी जी के चरणों के दर्शन होते हैं। और इस साल 2024 में अक्षय तृतीया 10 मई को बनाई जा रही है और इस दिन गज केसरी योग बन रहा है। तो मैं आज आपको बताऊंगी कि गज केसरी योग बनने से पांच ऐसी कौन-कौन सी राशियां हैं जिस पे माँ लक्ष्मी धन दौलत लुटाने वाली हैं। इस बार अक्षय तृतीया का पर्व 10 मई यानी शुक्रवार के दिन मनाया जा रहा है। एक तो देखिए, अक्षय तृतीया जो संबंधित होती है वो माता लक्ष्मी विष्णु भगवान से संबंधित होती है और उसमें भी शुक्रवार का दिन जो कि पूरी तरीके से माता लक्ष्मी को समर्पित है और उसमें भी गज केसरी योग अपने आप में बहुत शुभ मुहूर्त बन रहा है। हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख शुक्ल वैशाख शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को अक्षय तृतीया का त्यौहार मनाया जाता है। ऐसा बोला जाता है कि अक्षय तृतीया के दिन खास वस्तुओं की खरीदारी, दान, धर्म का कार्य करने धर्म का कार्य करने के लिए बहुत शुभ योग माना जाता है। देखिए, अक्षय तृतीया वैसे तो सभी राशि वालों के लिए बहुत ज़्यादा सर्वोत्तम होता है, लेकिन अगर मैं बात करूँ ये पांच राशि वालों के लिए, तो अक्षय तृतीया पर पांच राशियों की, इन जो पांच राशि की मैं बताने वाली हूँ, क्योंकि मैं अभी भी पंचांग देख रही थी, इनके जीवन में तरक्की आने वाली है, उन्नति आने वाली है। इनका गज केसरी योग बन रहा है जो कि अपने आप में सर्वोत्तम है। माता लक्ष्मी की विशेष कृपा इस राशि पे बरसने वाली है। तो आप लोगों के जो भाग्य हैं वो खुलने वाले हैं। तो सबसे पहली राशि की बात कर लेते हैं और वह है वृषभ राशि। बड़ी मात्रा में धन को प्राप्ति आपकी होने वाली है। अक्षय तृतीया पर बनने वाले शुभ योग में वृषभ राशि के जीवन के लिए बहुत अच्छे दिन आने वाले हैं। आपको करियर, कारोबार में नए अवसर मिलने वाले हैं। आपको कहीं से बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति होने वाली है। आपके रुके हुए सारे कार्य पूर्ण होने वाले हैं। कहीं निवेश करने के बारे में सोच रहे हैं तो पुराने निवेश से आपको इस वक्त अच्छा रिटर्न मिल सकता है। जो लोग बिजनेस करने की सोच रहे हैं उनका बिजनेस बढ़ेगा, दुकानदारी आपकी काफ़ी अच्छी होएगी और काम धंधा आपका बहुत अच्छा चलने वाला है। तो वृषभ राशि वालों के बल्ले बल्ले होने वाली है। मिथुन राशि दूसरी राशि है और मुकदमे में आपकी जीत होने वाली है। मिथुन राशि के लोगों का अक्षय तृतीया का दिन जीवन में तरक्की लेके आएगा और अक्षय तृतीया से ही आपके शुभ योग की प्राप्ति होने वाली है। आपको शुभ योग के प्रभाव से भौतिक सुखों की प्राप्ति होगी। भौतिक सुख में आती है लग्जूरियस लाइफ, जैसे कि गाड़ी हो गया, पैसा हो गया इत्यादि। तो आपको भौतिक सुखों की प्राप्ति होएगी और साथ ही के साथ धन की भी वृद्धि होएगी। आप परिवार के लोगों की ज़रूरतों को बड़े आराम से पूरा करोगे। आपका कोई मुकदमा जो काफ़ी समय से लटका हुआ है वह आप जीत सकते हो। उसके बाद आपको बड़ा मुआवजा हासिल होने वाला है।
मेहनत करने के बाद सफलता आपके कदम चूमेगी और अगर आप कोई भी परीक्षा पास करने की सोच रहे हो तो आपको मन चाही सफलता मिलेगी और आपका भाग्य उदय होने वाला है। नेक्स्ट राशि की बात कर लेते हैं, वो है कर्क राशि। इतनी ज़्यादा आपको उन्नति मिलने वाली है ना कि आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। कर्क राशि वालों के लिए अक्षय तृतीया पर बहुत शुभ योग बन रहे हैं और आय के ज़बरदस्त मुनाफा देने वाले योग बन रहे हैं। आपके करियर और कारोबार के मामले में ये जो अक्षय तृतीया है ये बहुत खुशियाँ लेके आने वाली है। जो लोग नया कार्य काम प्रारंभ करने के बारे में सोच रहे हैं वो इस वक्त शुरू कर सकते हैं। अक्षय तृतीया का मुहूर्त उनके लिए बहुत ही शुभ होने वाला है। आगे चल के उनको बेहतर रिटर्न मिलेगा और आपके घर में कोई नया सदस्य आ सकता है, अर्थात संतान प्राप्ति के योग आप लोगों को दिख रहे हैं या फिर आपकी शादी का योग आप लोगों को दिख रहा है। अगली राशि है तुला राशि। एक से अधिक आय के स्रोत आपके होने वाले हैं। देखिए, तुला राशि वालों के लिए अक्षय तृतीया का जो पर्व है ना, वो जीवन में सुख, समृद्धि, सुकून को बढ़ाने वाला है। आपकी एक से अधिक आय के स्रोत होंगे, अर्थात अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो आप एक से अधिक बिजनेस करोगे, अगर आप जॉब कर रहे हो तो साइड पर वाइड साइड बिजनेस भी करोगे। सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी, अर्थात मान सम्मान आपका बढ़ेगा ही बढ़ेगा। नौकरी में नौकरी में आपके लिए पदोन्नति का योग बढ़ेगा, आपके वेतन में इजाफा होएगा। जो लोग हाल में ही विवाह किए हैं उनके लिए संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। आपके जीवन में सामाजिक प्रतिष्ठा बढ़ेगी और आप परिवार के लोगों के साथ किसी शानदार ट्रिप पर जा सकते हैं। और अब मैं आपको आखिरी राशि की बात करने वाली हूँ जो कि बहुत अच्छी राशि लगती है मुझे, क्योंकि मेरी बेटी की भी चंद्र राशि यही है और मेरे हस्बैंड की भी चंद्र राशि यही है, इसलिए ये राशि मुझे बहुत ज़्यादा अच्छी लगती है। यह राशि है धनु राशि। आपकी जेब भरने वाली है महाराज। धनु राशि के लोगों के जीवन में अक्षय तृतीया के बाद अच्छे जीवन की शुरुआत होने वाली है। आपकी जेब भरी रहेगी, कारोबारी भी आपका जमकर चलेगा। अब आपको पैसों की बचत भी करनी होगी और सेहत के लिए भी अच्छी खबर है। सुख में वृद्धि आएगी, ऑफिस में आपका हर प्रकार से अनुकूल माहौल रहेगा। आपको हर मामले में समझदारी से काम करने की ज़रूरत है। आपको करियर के कहीं से बहुत शुभ समाचार प्राप्त होगा, कुछ बेहतरीन ऑफर भी आपको मिल सकता है। आपको कहीं से बहुत सारा रुका हुआ धन भी प्राप्त होने की संभावना है। ये चार राशि तो वो हैं जिनके बारे में मैं आपको बता रही हूँ कि जिनमें बहुत कुछ आपको मिलने की संभावना है। सॉरी, चार नहीं पांच राशि जिसके लिए अक्षय तृतीया बहुत लकी होने वाली है, क्योंकि ये गज केसरी योग लेके आने वाली है और ये धन प्राप्ति के सारे योग भी लेके आने वाली है। लेकिन इनके अलावा भी हमारी जितनी भी राशि हैं सबके सब लोगों के लिए अक्षय तृतीया का जो पर्व है वो बहुत ज़्यादा अनुकूल होने वाला है। बस आपको कुछ नियमों का पालन करना है, जैसे कि इस दिन अखंड ज्योत आपको अवश्य जलानी है। ध्यान रखिए कि वैसे ही अगर आप भगवान के सामने दीप प्रज्वलित करते हैं तो उसका फल बहुत ज़्यादा होता है। अक्षय तृतीया पर एक दीप प्रज्वलित करने का अर्थ है आपने दस दीप भगवान के सामने प्रज्वलित करे हैं।
अक्षय तृतीया पर आपको भगवान के लिए चावल और जौ ज़रूर खरीदने हैं। जौ को सोना बोला जाता है, चावल को चांदी बोली जाती है, तो ये जौ और चावल अपने घर पर अवश्य और अवश्य लेके आएँ। हल्दी और केसर डाल के माता लक्ष्मी की विशेष पूजा अर्चना वंदना करें, जिससे आपको बहुत ज़्यादा लाभ होगा, क्योंकि माता लक्ष्मी को हल्दी और केसर बहुत ज़्यादा प्रिय होता है। अपने घर पर अक्षय तृतीया पर कुछ सफ़ेद चीज़ अवश्य बनाएं और पीली चीज़ भी अवश्य बनाएं। जैसे कि आप सफ़ेद रंग की खीर बना सकते हैं, उसमें पीले रंग का केसर का भी उपयोग कर सकते हैं। साथ ही के साथ आप इस दिन हल्दी खरीद कर ज़रूर और ज़रूर लाएं। बारह ऐसे सामान मैं आपको आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगी कि आपको ऐसे कौन-कौन से बारह सामान खरीदने हैं जिससे आपको धन की प्राप्ति होगी, वो आने वाली वीडियो में पता चलेगा। लेकिन इस दिन किसी भी प्रकार की काम वासना कीड़ा को अंजाम नहीं देना। इस दिन लाल मसूर की दाल ना सेवन करनी है, ना खरीद के लेके आनी है। इस दिन चमड़े इत्यादि की चीज़ों से आपको दूर रहना है। इस दिन आपको जनेऊ संस्कार नहीं कराना है। इस दिन आपको किसी भी प्रकार से ब्रह्मचर्य का पालन करना है। फैमिली प्लानिंग के लिए सोच रहे हो तो इस दिन का दिन अवॉइड कीजिएगा। तो आशा करती हूँ कि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती होगी। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो आप अपना यूट्यूब चैनल Hari Bol को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। राधे राधे, हरे कृष्णा, Hari Bol.